बच्चों, आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये आपका पहला पाठ, chalo chale school, और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। आप देखें अभ्यास प्रश्न उत्तर। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपने पहले नंबर पेज पर देखें, देख रहे हैं ना आप यहाँ पर प्रश्न संख्या एक, पहले नंबर पेज पर देखें, आपके लिए वहाँ पर प्रश्न होंगे, चलो करके देखें। पहला प्रश्न है यहाँ पर, कुछ ईंटें लो, इन्हें किसी खुली जगह पर सीधी लाइन में रखो जैसे चित्र में दिखाया गया है। अब इन पर चलने की कोशिश करो, क्या यह आसान है? यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, बच्चों ने बहुत सारी ईंटें रखी हुई है सीधी लाइन पर और इन पर चलने की कोशिश कर रहे हैं बच्चे। तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? हाँ, यह आसान लगा। उसके बाद दूसरा प्रश्न है आपके लिए, अपनी टीचर की मदद से चार पांच बांसों को बांधकर एक छोटा सा पुल बनाओ, उस पर चल कर देखो। तो बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, बच्चों ने यहाँ पर जो है अपने अध्यापक की मदद से चार पांच बांस बांध रखे हैं और उन पर चल कर देख रहे हैं। जो प्रश्न है आपके लिए पहले क प्रश्न है, तुम्हें कैसा लगा, और ख है गिरे तो नहीं। तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? क का उत्तर लिखेंगे मुझे बहुत मज़ा आया, और ख का उत्तर लिखेंगे गिरा नहीं परंतु यह थोड़ा कठिन था। इस प्रकार से आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है आपके लिए, आप ध्यान दें, तीसरा प्रश्न है यहाँ पर इस पाठ में, जूते या चप्पल पहनकर पुल पर चलना ज़्यादा आसान होगा या नंगे पैर, क्यों? तो यहाँ पर उत्तर क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे नंगे पैर पर चलना ज़्यादा आसान होगा क्योंकि नंगा पैर उस तरह के बांस पर ज़्यादा पकड़ देता है। इस प्रकार आप उत्तर लिखें। इसके बाद बच्चों अगले पेज पर देखेंगे आप, अपनी पाठ्य पुस्तक के अगले पेज पर देखें आप, आसपास है ना आपके पास जो पुस्तक, उसके अगले पेज पर देखें, पेज नंबर दो पर। तो यहाँ पर आपके लिए प्रश्न करके देखो, देख रहे हैं ना आप, करके देखो यहाँ पर। और पहला प्रश्न है, चित्र एक और दो को देखो, बच्चे कुएं से बाल्टी खींच रहे हैं, क्या दोनों चित्रों में अंतर बता सकते हो? आप देख रहे हैं ना यहाँ पर बच्चे किस प्रकार से कुएं से बाल्टी खींच रहे हैं, ये देखें आप। और यहाँ पर उत्तर क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे पहले चित्र में एक बच्चा कुएं से बिना पुली के बाल्टी खींच रहा है, दूसरे चित्र में एक बच्चा कुएं से पुली के सहारे पानी की भरी बाल्टी खींच रहा है। यहाँ पर खींच रहे हैं ना बच्चे पानी, देखो बच्चों। और इसके बाद अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न यहाँ पर, इन दोनों में से किस तरह से खींचना आसान होगा, पुली यानी घिरनी के साथ या बिना पुली के? पुली कैसे होती है? गोल होती है ना, इस पर रस्सी लगी होती है, तो इसको आसान कैसे होगा? उत्तर लिखेंगे आप, इन दोनों तरीकों से पुली के साथ कुएं से भरी बाल्टी भरी हुई बाल्टी खींचना ज़्यादा आसान होगा। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। तीसरा प्रश्न है बच्चों आपके लिए, अपने आसपास देखो, तुम कहाँ कहाँ पुली का प्रयोग देखते हो, उनकी सूची बनाओ। उत्तर में लिखेंगे आप, मैंने वैसी पुली कंस्ट्रक्शन कार्य वाली जगहों पर झंडे को फहराते समय देखा है। वैसे पुली का उपयोग करने से भारी वस्तुओं को उठाने में आसानी होती है। होती है ना बच्चों, क्योंकि जो पुली होती है उस पर रस्सी आसानी से घूम जाती है, तो इसलिए इससे जो है पानी खींचना आसान होता है। और इसी प्रकार चौथा प्रश्न है, तुम भी चरखी या खाली धागे की रील से पुली बनाकर कुछ सामान उठाने की कोशिश करो। तो ये तो बच्चों आप स्वयं करेंगे। एक धागे की रील लें और उस पर जो है धागा चढ़ाएं ऐसे, और उसे पानी या कोई चीज़ अन्य की छोटे मोटे ढक्कन डब्बे वगैरह खींचने की कोशिश करें। तो आप इसका प्रैक्टिकल यानी इसका प्रयोग आप स्वयं करेंगे। इसके बाद अगला पेज है आपका पेज नंबर तीन। यहाँ पर जाएंगे आप पेज नंबर तीन पर। तो यहाँ पर जो है आपके लिए प्रश्न होगा पहला, यह पुल बांस के बने पुल से किस तरह अलग है? तो किस पे देखेंगे आप, तीन नंबर पेज में, और वहाँ पर आपके लिए पहला प्रश्न होगा, यह पुल बांस के बने पुल से किस तरह अलग है? तो यहाँ पर देख रहे हैं ना आप बच्चों, पुल ये बना हुआ है पुल, नीचे कुछ है, यहाँ नदी होगी कुछ होगा, और ऊपर से ये लगा है पुल यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है उत्तर लिखेंगे आप, यह सीमेंट, गिट्टी और लोहे के उपयोग से बना एक पुल है। यह पुल बांस के बने पुल से ज़्यादा मजबूत और टिकाऊ है, क्योंकि बांस के डंडे तो टूट भी सकते हैं ना। ये पुल जो है मजबूत होता है क्योंकि सीमेंट से बना हुआ है, लोहे से बना हुआ है। और इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर दूसरा प्रश्न, अंदाज़ा लगाओ इस पुल को एक समय पर कितने लोग पार कर सकते हैं। उत्तर में क्या लिखेंगे आप, आपने देखे हैं पुल कई बार सड़कों पे या नदियों के ऊपर पुल देखे होंगे तो बहुत सारे लोग पार कर सकते हैं ना। तो उत्तर लिखेंगे इस पुल को एक बार में बीस से ज़्यादा लोग पार कर सकते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर तीसरा प्रश्न बच्चों आपके लिए, तुमने देखा कैसे बच्चे अलग अलग पुलों की मदद से ऊबड़ खाबड़ रास्ते और नदियों को पार करके स्कूल पहुँचते हैं। पहुँचते हैं ना पहाड़ों में तो खासकर बच्चे बड़ी बड़ी नदियों को पार करके पुल के ऊपर से चलते हैं और स्कूल पहुँचते हैं। और ऊबड़ खाबड़ रास्ते भी होते हैं पहाड़ों पर, ऊंचे नीचे रास्ते। उत्तर में लिखेंगे हाँ मैंने देखा कि बच्चे कैसे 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 बच्चे अलग अलग पुलों की मदद से ऊबड़ खाबड़ रास्ते और नदियों को पार करके स्कूल पहुंचते हैं। तो इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। अगला जो है यहाँ पर प्रश्न होगा आपके लिए, प्रश्न नंबर चार, अगर तुम्हें मौका मिले तो तुम कौन से पुल से जाना चाहोगे और क्यों? उत्तर लिखेंगे आप, मैं सीमेंट के बने पुल से जाना चाहूँगा, क्योंकि सीमेंट से बना पुल बांस या रस्सी से बने पुल की अपेक्षा ज़्यादा सुरक्षित होता है, मजबूत होता है ना, इसलिए सीमेंट के बने पुल पर चलना भी बांस या रस्सी के पुल से ज़्यादा आसान होता है। और इसके बाद पांचवा प्रश्न है बच्चों, स्कूल जाने के लिए क्या तुम भी कोई पुल पार करते हो? वह पुल कैसे दिखाई देता है? उत्तर में लिखेंगे आप, मेरे स्कूल जाने के रास्ते में कोई पुल नहीं पड़ता, परंतु मैंने सीमेंट के बने पुल के ऊपर से पार किया है। कभी आपने इधर उधर यात्रा की होगी, सफ़र किया होगा तो आपने देखा होगा पुल के ऊपर कैसे चला जाता है। इसके बाद छठा प्रश्न है बच्चों आपके लिए, अपने दादा दादी से पता करो कि उनके बचपन के समय में पुल कैसे होते थे। तो यहाँ पर उत्तर लिखेंगे आप, मेरे दादा दादी के ज़माने में भी सीमेंट के बने पुल हुआ करते थे। उस समय बांस या रस्सी से बने कुछ ही पुल बच गए थे। तो इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। और इसके बाद अगला प्रश्न है आपके लिए पेज नंबर चार पर। यहाँ पर देखें आप, देख रहे हैं ना आप पृष्ठ संख्या चार, तो पेज नंबर चार पर देखें आप, वहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न होंगे। अपनी किताब के चार नंबर पेज पर जाएं, अपने आसपास किसी पुल या पुलिया को देखो, उसके बारे में कुछ बातें पता करो। तो प्रश्न होगा यहाँ पर पहला आपके लिए, वह कहाँ बना है? पानी पर, सड़क पर, पहाड़ों के बीच या कहीं और? उत्तर लिखेंगे आप, यह पुल पानी पर बना हुआ है। ज़्यादातर पुल बच्चों पानी पर ही बने होते हैं। और अगला प्रश्न है आपके लिए, पुल को कौन-कौन पार करता है? लोग ही जाते हैं या जानवर और गाड़ियाँ भी? तो आपने देखा होगा ना, बसें भी जाती हैं, गाड़ियाँ भी जाती हैं, जानवर भी सभी जाते हैं पुल पर। तो, तो उत्तर लिखेंगे, उस पुल को नदी के उस पार आने जाने वाले सभी लोग पार करते हैं। उस पुल से होकर जानवर और गाड़ियाँ भी गुजरती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है तीसरा यहाँ पर आपके लिए, क्या वह पुल, यहाँ पर पुले ना लिखें, क्या वह पुल पुराना सा लगता है या नया? उत्तर लिखेंगे, वह पुल बहुत पुराना नहीं लगता। और चौथा प्रश्न है आपके लिए, पता करो कि वह पुल किन किन चीज़ों से बना है, उन चीज़ों की सूची बनाओ। तो आप पता करें कि जिस पुल पर आप गए थे वह किस किस चीज़ से बना है। उत्तर लिख सकते हैं आप, वह पुल सीमेंट, गिट्टी, गिट्टी क्या होती है, पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ना, जिसे मकान पे भी लगाते हैं लोग, नीचे बिछाते हैं, और लोहे की छड़ें, अलकतरा आदि से बना है। इस प्रकार आप उत्तर लिखें। इसके बाद पांचवा प्रश्न है आपके लिए, उस पुल का चित्र कॉपी में बनाओ, पुल पर चलती ट्रेन, गाड़ियां, जानवर और लोग दिखाना मत भूलना। तो बच्चों आप जब जिस पुल को भी आपने देखा है उस पुल का आप चित्र कॉपी में बनाएंगे और वहाँ पर जो है जानवर, गाड़ियाँ, लोग आदि भी आप उस में, उस चित्र में दिखाएंगे, जैसे कि यहाँ पर दिखा रखे हैं। ये देखो यहाँ पर भीड़ सी लगी है और यहाँ पर ये पुल है, यहाँ पर जो है लोग खड़े हैं इसमें, और यहाँ पर जो है ट्रेन वगैरह चल रही है, गाड़ियाँ। तो इस प्रकार से आप चित्र बना सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है आपके लिए, प्रश्न छः क्या है, सोचो अगर वह पुल नहीं होता तो क्या-क्या परेशानियां होती, कुछ अन्य तरीके देखें जिनसे बच्चे स्कूल पहुंचते हैं। तो इसका उत्तर क्या लिखेंगे आप, यदि पुल नहीं होते तो हमें नदी को पार करने में काफ़ी दिक्कत आती, हमें नाव से नदी पार करना होता जिसमें समय भी अधिक लगता और दिक्कत भी होती। इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर आपके लिए, आप जाएंगे पेज नंबर पाँच पर। आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रश्न संख्या पाँच, तो आप पेज नंबर पाँच पर देखें, वहाँ पर पहला प्रश्न है आपके लिए, क्या तुमने किसी और तरह की नाव देखी है? तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप, हाँ मैंने कई बड़ी नाव भी देखी हैं। और दूसरा प्रश्न लिखेंगे आप, पानी पार करने के और क्या तरीके हो सकते हैं? तो बच्चों नाव के सिवाय और किस तरह पानी पार कर सकते हैं आप? पानी को पुल के अलावा नाव, जहाज, हवाई जहाज से भी तैरकर भी पार किया जा सकता है। तो इस प्रकार से कई प्रकार से आप जो है पानी को पार कर सकते हैं ना नदियों को। इसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके लिए, क्या तुम भी कभी ऊँट या गाड़ी या तांगे पर बैठे हो? तो बैठे हो बच्चों तो लिखना आप। तो यहाँ पर जो है उत्तर लिख सकते हैं, हाँ मैं तांगे पर बैठा हूँ। तांगा क्या होता है बच्चों? घोड़ा गाड़ी जिसे कह सकते हैं आप। और इसके बाद अगला प्रश्न है, कहाँ खुद चढ़े थे या किसी ने बिठाया था? तो आपको किसने बिठाया था बच्चों? तो यहाँ पर उत्तर लिख सकते हैं, मैं अपने दादाजी के घर जाते समय तांगे पर चढ़ा था। मेरे चाचा ने मुझे उस पर बैठने में मेरी मदद की थी। और इसके बाद पांचवा प्रश्न है बच्चों, तुम्हें उस गाड़ी में बैठकर कैसा लगा? तो आप लिख सकते हैं, मुझे तांगे पर बैठकर काफ़ी मज़ा आया। और छठा प्रश्न है यहाँ पर, अपना अनुभव कक्षा में बताओ। तो आप अपना अनुभव बताएं अपने दोस्तों को। तो इस प्रकार से भी बता सकते हैं आप दोस्तों। उत्तर क्या लिखेंगे आप दोस्तों, मैंने इस बार अपने दादाजी के घर जाते समय तांगे की सवारी की। तांगा एक लकड़ी से बना हुआ गाड़ी होती है। तुम जानते हो तांगे को चलाने के लिए घोड़े का उपयोग किया जाता है, न कि किसी इंजन का। और तांगे की सवारी मेरे लिए काफ़ी मज़ेदार थी। मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं तुम्हें अवसर मिले तांगे की सवारी अवश्य करना। इस प्रकार आप अपनी कक्षा में सुना सकते हैं। और अगला प्रश्न है बच्चों आपके लिए पेज नंबर छः पर। आप देख रहे हैं यहाँ पर पृष्ठ संख्या छः, पृष्ठ संख्या छः पर जाएं और वहाँ पर आपको मिलेगा एक जगह पर ऐसी बैलगाड़ी। और बैलगाड़ी के बारे में यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, क्या तुम्हारे यहाँ भी बैलगाड़ियाँ होती हैं? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ हमारे गांव में कई बैलगाड़ियाँ हैं। और इसके बाद दूसरा प्रश्न है आपके लिए, क्या उसमें छत होती है? उत्तर लिखेंगे, कुछ बैलगाड़ियों में छत बनाई जाती है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। तीसरा प्रश्न है आपके लिए, उसके पहिए कैसे होते हैं? उत्तर लिखेंगे, बैलगाड़ी के पहिए लकड़ी के बने होते हैं, कुछ बैलगाड़ी में टायर के पहिए भी होते हैं। और चौथा प्रश्न है आपके लिए, बैलगाड़ी का चित्र कॉपी में बनाओ। तो यहाँ पर देख रहे हैं ना आप बच्चों, ये है उत्तर आपका, ये है बैलगाड़ी का चित्र। देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये बैलगाड़ी है, ये वहाँ पर बैलगाड़ी चलाने वाला व्यक्ति है और ये है बैल जो कि गाड़ी को खींच रहे हैं। साइकिल की सवारी। इसके बाद अगले प्रश्न है आपके लिए यहाँ पर साइकिल की सवारी। पहला प्रश्न है, तुम्हारे स्कूल में कितने बच्चे साइकिल से आते हैं? तो आपको मालूम होगा ना बच्चों कितने आते हैं। उत्तर लिख सकते हैं आप, हमारे स्कूल में बहुत सारे बच्चे साइकिल से आते हैं, मैं भी साइकिल से स्कूल जाता हूँ। उसके बाद दूसरा प्रश्न है आपके लिए, क्या तुम्हें साइकिल चलानी आती है? यदि हाँ तो किससे सीखी? उत्तर लिखेंगे, हाँ मुझे साइकिल चलानी आती है, मैंने साइकिल चलानी अपने एक दोस्त से सीखी। और इसके बाद आप जाएंगे पेज नंबर सात पर, देख रहे हैं ना आप पृष्ठ संख्या सात, और यहाँ पर क्या मिलेगा आपको? जुगाड़, और यहाँ पर लिखा होगा गुजरात। तो इस प्रकार से आप देखें यहाँ पर यह है जुगाड़ गाड़ी, देख रहे हैं ना आप यहाँ पर किस प्रकार से बना रखी है। यहाँ पर जो है मोटरसाइकिल का आगे का टायर लगा हुआ है, मोटरसाइकिल का इंजन लगा रखा है और पीछे से एक ट्रॉली बना रखी है, इसे कहते हैं जुगाड़ गाड़ी। तो यहाँ पर प्रश्न है आपके लिए, क्या तुम्हारे इलाके में भी इस तरह की गाड़ी होती है? उत्तर लिखेंगे हाँ, हमारे इलाके में भी इस तरह की गाड़ियाँ होती हैं, लेकिन उसमें पंप सेट का इंजन लगा होता है। किसी में पंप सेट का लगा होता है, किसी में जो है मोटरसाइकिल का इंजन लगा देते हैं लोग। तो इस प्रकार से इन गाड़ियों को जो है जुगाड़ गाड़ी कहते हैं बच्चों। और दूसरा प्रश्न है आपके लिए, तुम्हारे यहाँ इसे क्या कहते हैं? उत्तर लिखो, हमारे यहाँ इसे पंप सेट गाड़ी कहते हैं। नंबर तीन, तुम ऐसी गाड़ी में बैठना पसंद करोगे क्या? उत्तर लिखेंगे हाँ, मैं इस तरह की गाड़ी में बैठना पसंद करूँगा क्योंकि इसकी सवारी का आनंद ही अलग है। और इसके बाद चौथा प्रश्न है बच्चों, क्या तुम बता सकते हो इसे जुगाड़ क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं बच्चों इसे जुगाड़? आइए उत्तर जान लेते हैं। क्योंकि इस तरह की गाड़ियाँ भिन्न पुराने सामानों का उपयोग करके बनाई जाती हैं जिसका उपयोग सामान्य गाड़ियों में नहीं किया जाता, इसलिए इसे जुगाड़ कहते हैं। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। और इसके बाद पांचवा प्रश्न है आपके लिए, जुगाड़ पुराने बचे सामान के इस्तेमाल से बनता है, तुम भी कुछ चीज़ों के जुगाड़ से कोई नई चीज़ बनाओ। तो आप बना सकते हैं बच्चों, कोई चीज़ का ऐसी जो नई चीज़ बनानी है आपने, पुराना सामान इस्तेमाल करना है वेस्ट मटेरियल से और कुछ जुगाड़ बनाना है तो बनाएं आप। उत्तर लिखेंगे हाँ, मैंने पुराने गत्ते का उपयोग करके पेन रखने का स्टैंड बनाया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये है पेन रखने का स्टैंड। इस तरह तो आप भी बना सकते हैं बहुत सारी चीज़ें। और इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों यहाँ पर आपके लिए, प्रश्न छः, सोचो क्या ऐसी कोई जगह है जहाँ इनमें से कोई भी गाड़ी नहीं पहुँच सकती? उत्तर लिखेंगे हाँ, ऐसी कई जगह हैं जहाँ इनमें से कोई भी गाड़ियाँ नहीं पहुँच सकती। और इसके बाद यहाँ पर जाएं आप पेज नंबर आठ पर, देख रहे हैं ना आप पेज नंबर आठ, प्रश्न संख्या आठ। यहाँ पर आपको प्रश्न मिलेंगे जंगल से जाते बच्चे। पहला प्रश्न है, क्या तुम कभी घने जंगल या ऐसी किसी जगह से गुजरे हो? कहाँ? तो उत्तर लिखेंगे आप हाँ, एक बार मैं अपने माता पिता के साथ नेशनल पार्क देखने गया था जहाँ हम लोग काफ़ी घने जंगल से गुजरे। और इसके बाद दूसरा प्रश्न है, अपने अनुभवों के बारे में कॉपी में लिखो। तो आपको जंगल में कैसा लगा आप उसके अनुभव लिखेंगे। उत्तर लिख सकते हैं आप, जंगल में बहुत पेड़ पौधे होते हैं, यह एक बड़े क्षेत्रफल में फैला होता है, इसमें बहुत सारे पशु पक्षी रहते हैं। वहाँ मैंने बहुत सारे जानवर, पक्षी, पेड़ पौधों को देखा। जंगल में घूमना मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न आपके लिए तीसरा प्रश्न, क्या तुम कुछ पक्षियों को उनकी आवाज़ों से पहचान सकते हो? तो उत्तर लिखेंगे आप हाँ। उत्तर क्या लिखेंगे? हाँ, मैं बहुत सारे पक्षियों को उनकी आवाज़ से पहचान सकता हूँ, जैसे कोयल, कौवा, हंस आदि। और इसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए, कितनों की आवाज़ खुद निकाल सकते हो? उत्तर लिखेंगे कई सारी पक्षियों जैसे कौवा, कोयल, मुर्गा आदि की आवाज़ें मैं खुद निकाल सकता हूँ। निकाल सकते हैं ना बच्चों आप? कोयल कैसी करती है? कू कू, कौवा काँव काँव। और मुर्गे की आवाज़ तो आप खुद निकालें।
और यहाँ पर जो है पांचवा प्रश्न है, आवाज़ निकालो। यहाँ पर आप जो है खुद आवाज़ निकालेंगे, क्योंकि मैं आपको आवाज़ निकाल के नहीं सुना सकता, आप जो है स्वयं निकालें बच्चों। इसके बाद यहाँ पर बर्फ़ पर चलते बच्चे, ये ना आप देख रहे हैं यहाँ पर बर्फ़ पर चलते बच्चे। पहला प्रश्न है, क्या तुमने इतनी ज़्यादा बर्फ़ देखी है? कहाँ, फिल्मों में या कहीं और? इतनी बर्फ़ आपने कहाँ देखी बच्चों? तो यहाँ पर हाँ, मैंने टीवी पर इतनी ज़्यादा बर्फ़ देखी है। देखते हैं ना आप, कई बार टीवी में आती है, कहीं बर्फ़ गिरी होती है पहाड़ों में। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, क्या ऐसी जगहों पर हमेशा ही बर्फ़ रहती है, क्यों? तो उत्तर लिखेंगे, हाँ, इन जगहों पर जगहों का तापमान शून्य से भी कम होने के कारण हमेशा ही बर्फ़ रहती है। मतलब बहुत ठंडा हो जाता है ना वहाँ, तो वहाँ बर्फ़ गिरती रहती है। इसके बाद बच्चों पेज नंबर नौ यानी कि नाइन नंबर पेज पर आप देखेंगे, वहाँ पर आपको क्या मिलेंगे प्रश्न, उबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते। और वहाँ पर आपके लिए प्रश्न होंगे, क्या स्कूल पहुँचने में तुम्हें भी कोई परेशानी होती है? उत्तर लिखेंगे, नहीं, मुझे स्कूल पहुँचने में कोई परेशानी नहीं होती है। दूसरा प्रश्न है, तुम्हें किस महीने में स्कूल जाना सबसे अच्छा लगता है? उत्तर और क्यों? उत्तर लिखेंगे, मुझे गर्मियों में स्कूल जाना सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि गर्मियों में प्रातःकालीन स्कूल होता है, यानी सुबह का स्कूल होता है, तथा छुट्टियां जल्दी हो जाती हैं। तो यहाँ पर जो है गर्मियों में जो छुट्टियां होती हैं जल्दी होती हैं, यहाँ तक जो है आप इसका उत्तर लिखेंगे। उसके बाद है तो फिर मेरी चाल देखना, ये अलग है यहाँ से प्रश्न, और यहाँ से प्रश्न बनता है आपके लिए, मैदान या स्कूल में किसी खुली जगह में सब बच्चे इकट्ठे हो जाओ, अब नीचे दी गई स्थितियों में तुम कैसे चलोगे करके दिखाओ। तो बच्चों ये तो आप स्वयं करके दिखा सकते हैं और अपने आप ही आपको दिखाना होगा। एक जगह पे बहुत सारे बच्चे इकट्ठे हो जाओ और अपनी चाल दिखाओ। उसके बाद तीसरा प्रश्न है, अगर ज़मीन एकदम गुलाब की पंखुड़ी जैसी होती जैसी हो, उत्तर लिखेंगे ऐसी ज़मीन पर चलना काफ़ी अच्छा लगेगा। और यहाँ पर जो है अगर ज़मीन कांटों भरे मैदान में बदल गई हो, आसपास ऊंची ऊंची घास हो, तो तब कैसे चलेंगे आप? ऐसी ज़मीन पर चलना काफ़ी कठिन है, चलने के समय ध्यान से चलना होगा ताकि कांटे ना चुभ जाएं। और पांचवा प्रश्न है, अगर ज़मीन ठंडी ठंडी बर्फ़ से ढकी हो तब क्या होगा? आप उत्तर लिखेंगे, इस स्थिति में छोटे छोटे कदमों से काफ़ी ध्यान से चलूँगा, क्योंकि ऐसी जगह काफ़ी फिसलन भरी होगी। तो इस प्रकार से आपकी चाल बदल जाएगी ना सब जगह पे। और छठा प्रश्न है, क्या हर बार तुम्हारी चाल बदली? उत्तर लिखेंगे, हाँ, हर बार अलग स्थिति में मेरी चाल भी बदल गई। इसके बाद बच्चों दस नंबर पेज पर चलेंगे आप, पृष्ठ संख्या दस आप देख रहे हैं ना अपनी किताब के दस नंबर पेज पर देखें, वहाँ पर है आपके लिए प्रश्न, किसमें बताओ। पहला प्रश्न है, क्या तुम्हारे स्कूल में भी सज़ा मिलती है? किस तरह की सज़ा मिलती है? मिलती है बच्चों आपको सज़ा स्कूल में जब आप काम पूरा नहीं करते? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मेरे स्कूल में बच्चों को बेंच पर खड़ा कर दिया जाता है।
और दूसरा प्रश्न है, तुम क्या सोचते हो स्कूल में सज़ा होनी चाहिए? उत्तर लिखो, मेरे अनुसार स्कूल में सज़ा नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, क्या सज़ा देना ही गलत काम के सुधार का तरीका है? उत्तर लिखेंगे, नहीं, सज़ा से बेहतर है बच्चे को समझाया जाना। चौथा प्रश्न है यहाँ पर, स्कूल के लिए ऐसे नियम बनाओ जिससे बिना सज़ा के स्कूल में सुधार हो। तो यहाँ पर आप क्या नियम बनाएंगे बच्चों? उत्तर लिख सकते हैं, बच्चे को खुद अपनी भूल का एहसास करने देना चाहिए। प्रत्येक भूल के लिए बच्चे को ही तय करने देना चाहिए कि उसके बदले उसे कितना ज़्यादा पढ़ना है। अच्छे काम के लिए उन्हें पुरस्कार दिया जाए। शिक्षक बच्चों को प्यार करें। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। पांचवा प्रश्न है, अपने सपनों के स्कूल का चित्र कॉपी में बनाओ। तो बच्चों यहाँ पर आप स्कूल का चित्र कॉपी में अपने आप बनाएंगे, जैसे यहाँ पर बना रखा है ना। जरूरी नहीं कि आपने यही बनाना है, आप अपने हिसाब से जैसे आप चाहते हैं स्कूल का चित्र वैसे बनाएं। तो बच्चों इसके साथ ही इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। कक्षा चार हिंदी EVS यानी पर्यावरण अध्ययन के सभी पाठों को पढ़ने के लिए आप अपने सभी पाठों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आई हो, प्रश्न उत्तर अच्छे से समझ आए हो तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। अपने दोस्तों को भी शेयर करें, उन्हें बताएं कि आप इस चैनल पर आकर वीडियो देखें, वहाँ पर आपको सारे प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। तो बच्चों आप ध्यान दें, आप इन प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में, नोटबुक में नोट कर सकते हैं और उन्हें याद भी करें। साथ ही साथ आप इस चैनल में हमारे साथ लगातार जुड़े रहें और देखते रहें अपने सारे प्रश्नों के उत्तर। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।